नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, ये यूपीएससी का टेस्ट सीरीज डिस्कशन है, जिसमें बात करेंगे आज हम टेस्ट नंबर वन की, और टेस्ट है विजन आईएएस का। ठीक है, तो इसमें बात की गई है पॉलिटी की। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। शुरुआत करने से पहले जो मित्र नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा लो भैया। बताइए, पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान को प्रायः जीवंत दस्तावेज कहा जाता है क्योंकि कथन एक है कि भारतीय संविधान में समाज की परिवर्तनशील आवश्यकताओं के अनुरूप परिवर्तन किया जा सकता है। कथन दो है कि संविधान राजनीतिक वर्ग और न्यायपालिका दोनों के द्वारा व्याख्या के लिए पर्याप्त नम्यता प्रदान करता है। आपको नीचे कूट से सही आंसर को बताना है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या डी न तो एक न ही दो। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही कथन सही है। देखिए संविधान में कई बार परिवर्तन हुआ है, हम हमको आपको दोनों को ही पता है। संवैधानिक संशोधनों के बारे में हमने पढ़ा भी है। ठीक है, तो यहीं से हम आसानी से गेस कर सकते हैं या फिर टिक कर सकते हैं, कंफर्म हो सकते हैं कि भैया पहला ऑप्शन सही है। दूसरा संशोधन हुआ है तो किसके द्वारा किया गया, या तो संसद ने किया, राजनीतिक वर्ग ने संसद के माध्यम से किया है, अथवा न्यायपालिका ने अपनी न्यायिक व्याख्याओं के माध्यम से संविधान में कई बार संशोधन किए हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे पूछ रहा है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग द्वारा निम्नलिखित में से कौन से कार्य का निष्पादन किया जाता है। पहला है कि अनुसूचित जातियों को उनके अधिकारों और रक्षोपायों से वंचित करने संबंधी विशिष्ट शिकायतों की जांच करना। कथन दो है कि सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण की मात्रा में वृद्धि और कमी का निर्धारण करना। और कथन तीन है कि अनुसूचित जातियों से संबंधित सरकारी कर्मचारियों की सूची तैयार एवं अद्यतित करना तथा आरक्षित कोटे के माध्यम से प्रोन्नति हेतु उनके नामों की अनुशंसा करना। आपको नीचे दिए कूट से सही उत्तर को चुनना है। कूट है ऑप्शन ए केवल एक, बी, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी एक और तीन, या ऑप्शन डी एक दो और तीन। चलिए फटाक से बताइए। सही आंसर है इसका केवल और केवल एक। ठीक, यानी पहला कथन तो सही है, बाकी यह दोनों कथन जो है यह डीओपीटी का काम है, अनुसूचित जाति आयोग का नहीं है। यह दोनों काम किसका है, डीओपीटी का है। अनुसूचित जाति के आयोग के बारे में अगर थोड़ा बात कर लें तो इसके अन्य कौन कौन से काम है, तो देखिए यह जो है राष्ट्रपति को प्रतिवर्ष अपना प्रतिवेदन देता है या अपनी रिपोर्ट देता है, जो रिपोर्ट राष्ट्रपति द्वारा सदन के पटलों पर रखवाई जाती है। ठीक है, दूसरी चीज़ और बात कर लेते हैं तो इसके द्वारा जो है केंद्र और राज्य राज्य सरकारों को जो है परामर्श दिया जाता है कि भैया आप अनुसूचित जातियों के रक्षोपाय ऐसे ऐसे उपाय कीजिए या उनके कल्याण के लिए ये ये कार्य करिए। ठीक है, चलिए अब चलते हैं आगे। ज़्यादा डिटेल इसमें नहीं बात की गई, ज़्यादा डिटेल के लिए आप पूर्वावलोकन वाली सीरीज पर जा सकते हैं जो घटना चक्र की चल रही है। यहाँ बताइए कि भारत के संविधान के तहत राज्य की नीति निदेशक नीति के निदेशक तत्व निर्धारित करते हैं। पहला है कुछ नीतियाँ जिन्हें सरकार द्वारा अपनाया जाना चाहिए। दूसरा लक्ष्य एवं उद्देश्य जिन्हें हम एक समाज के रूप में अपनाना चाहिए। और तीसरा है कि मूल अधिकारों से इतर लोगों को प्रदत्त कुछ अधिकार। कूट दिया हुआ है, ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी एक और तीन, या डी एक दो तीन। सही उत्तर को चुनना है आपको।
जल्दी चुनिए, जल्दी चुनिए, टाइम कम रहता है भाई, टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं, दो ही घंटे का टाइम रहता है वहाँ पे, है कि नहीं? तो इसमें सही बताइए क्या है। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक, एक दो और तीन, तीनों ही कथन सही। देखिए सरकारों द्वारा नीति निर्देशक तत्वों की बात कर रहा है, अब देखिए नीति निर्देशक तत्वों की बात कर रहा है, इसमें कुछ ऐसी नीतियां हैं जो सरकारों द्वारा अपनाई जानी चाहिए, ठीक है, मार्गदर्शक सिद्धांत का काम करती हैं सरकार के लिए, है कि नहीं। बाकी लक्ष्य और उद्देश्य जिन्हें हमें एक समाज के रूप में अपनाना चाहिए, ये भी सही बात है, जैसे कि प्राकृतिक पर्यावरण संरक्षण, इन सब के बारे में बताया गया है ना। और वहीं मूल अधिकारों से इतर प्रदत्त कुछ अधिकार, जैसे कि रोजगार का अधिकार हमको यहाँ से मिलता है, और साथ ही साथ जो है प्रबंध का कर्म, उसके कार्य क्या बोलते हैं, उद्योगों के प्रबंधन में भी भागीदारी करने का अधिकार हमको यहाँ से मिलता है, पंचायतों में चुनाव लड़ने का संवैधानिक अधिकार हमको यहाँ से मिल जाता है, है कि नहीं। चलिए बात करते हैं अब अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है, नीचे तो सात है ऊपर है चार, है कि नहीं। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत में फेडरेशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि इसमें स्वतंत्र न्यायपालिका और द्विसदनीय व्यवस्था संबंधी विशेषता निहित है। दूसरा कथन है कि भारतीय संविधान में फेडरेशन शब्द का कहीं भी प्रयोग नहीं किया गया है। और कथन तीन है कि इसे प्रकृति में अर्धसंघीय रूप में वर्णित किया गया, इसे यानी फेडरेशन नहीं, भारतीय संविधान को, ठीक है, प्रकृति में अर्धसंघीय रूप में वर्णित किया गया है। आपको बताना है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए है केवल एक दो तीन, यार तीनों हो गया ना, एक दो तीन, बी केवल दो और तीन, सी एक और तीन, या डी केवल दो। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन, तीनों ही कथन सही। देखिए स्वतंत्र न्यायपालिका हमारे संविधान में है, ठीक, वहीं द्विसदनीय व्यवस्था भी है, ठीक है। कौन कौन सी द्विसदन है? राज्यसभा और लोकसभा, ठीक। और भारतीय संविधान में कहीं भी फेडरेशन शब्द का प्रयोग नहीं किया गया, बिल्कुल सही बात है। हमारे संविधान में संघ के लिए फेडरेशन नहीं, संघ के लिए यूनियन शब्द का प्रयोग किया गया है कि नहीं। और अगली बात करते हैं कि इसे प्रकृति में अर्धसंघीय कहा गया, बिल्कुल सही बात है। के सी वेयर महोदय ने हमारे संविधान को प्रकृति में अर्धसंघीय कहा, तो वहीं एक विद्वान है मोरिस जॉन्स, इनके द्वारा जो है हमारे संविधान को क्या कहा गया, इनके द्वारा हमारे संविधान को कहा गया सौदेबाजी का संघवाद, ठीक, राज्यों से सौदेबाजी का संघवाद, इतना अन्यथा मत लीजिए, सौदेबाजी का संघवाद कहा गया मोरिस जॉन्स के द्वारा हमारे संविधान को। वहीं एक अन्य विद्वान है जिनका नाम है ग्रेनविल ऑस्टिन, ग्रेनविल ऑस्टिन, इनके द्वारा क्या कहा गया, तो इनके द्वारा ग्रेनविल ऑस्टिन महोदय के द्वारा हमारे संविधान को कहा गया कि हमारा संविधान जो है यह कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का उदाहरण है या फिर सहकारी संघवाद का उदाहरण है, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, इतना डिटेल में नहीं बताया जा सकता है, समझ रहे हैं कि नहीं। यहाँ बताइए, उच्च न्यायालयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, वरना यहीं रह जाएंगे, इतना डिटेल डिटेल चलता रहेगा तो। बताइए, उच्च न्यायालय के बारे में बात की जा रही है, ठीक है, हाई कोर्ट। यहाँ देखिए, पहला, यह किसी अधीनस्थ न्यायालय में लंबित वाद को अपने पास मंगवा सकता है यदि उसमें विधि का कोई सारभूत प्रश्न निहित हो जिसकी संवैधानिक व्याख्या की आवश्यकता हो। और कथन दो है कि इसे स्वयं के निर्णयों या आदेशों अथवा विनिश्चयों का पुनर्विलोकन करने तथा उन्हें संशोधित करने की शक्ति प्राप्त है। कथन तीन है कि इसे अंतर्राज्यीय विवादों के मामले के लिए अंतर्राज्यीय विवादों के मामले के अधिनिर्णय की शक्ति प्राप्त है। आपको बताना है उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक दो, बी केवल एक, सी दो और तीन, या फिर डी एक दो और तीन। चलिए बताइए जल्दी से, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, ठीक, एक और दो, ठीक है। बाकी यह कथन देखिए, अंतर्राज्यीय विवादों से संबंधी मामलों के अधिनिर्णय या फिर यूँ कहें कि अनन्य अधिकारिता जो है वह सुप्रीम कोर्ट के पास है, ठीक है। अनन्य अधिकारिता सुप्रीम कोर्ट के पास आती है आर्टिकल नंबर 131 के माध्यम से, ठीक है, समझ गए आप। और यह इस अनन्य अधिकारिता के अंदर क्या क्या है, राज्यों के बीच दो दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य विवाद, केंद्र या फिर राज्य के विवाद, या फिर एक तरफ केंद्र सेंट्रल हो जाए, राज्य हो जाए, स्टेट हो जाए, प्लस दूसरी तरफ कौन हो जाए, दूसरी तरफ दो या दो से अधिक स्टेट हो जाए, इसी प्रकार से जैसे भी अनुक्रम आप लगा लगा सकें लगा लीजिए, ठीक है। दो लोगों के बीच विवाद होना चाहिए, उनमें एक तरफ केंद्र, दूसरी तरफ राज्य, या फिर दोनों तरफ राज्य हो, कोई भी बात चलेगी। यह अनन्य अधिकारिता सुप्रीम कोर्ट के पास है, न कि हाई कोर्ट के पास है। वहीं यह दोनों कथन सही हैं, ठीक है। कोई भी हाई हाई कोर्ट जो है अपने निर्णयों पर पुनर्विलोकन कर सकता है, बिल्कुल सही बात है। और यदि उसके अधीनस्थ न्यायालयों के अधीन कोई ऐसा विधि का प्रश्न आ गया कि जो विधि के लिए आवश्यक, उसकी व्याख्या करना आवश्यक हो जा रही है, संवैधानिक व्याख्या की उसमें आवश्यकता हो रही उस विधि के प्रश्न को लेकर के, तो यह जो है हाई कोर्ट अपने पास मंगवा करके इसमें विधि संबंधी प्रश्न को सॉल्व करके दोबारा से अधीनस्थ न्यायालय के पास भेज देगा कि लो भैया विधि का यह जो प्रश्न था इसे हमने बता दिया, अब तुम अपना निर्णय करो, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पूछ रहे हैं कि धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के तहत सूचीबद्ध अधिकारों पर युक्तियुक्त निर्बंधन आरोपित किए जा सकते हैं। पहला है लोक व्यवस्था के आधार पर, दूसरा स्वास्थ्य के आधार पर, तीसरा सदाचार के आधार पर। आपको बताना है नीचे दिए कूट से प्रयोग कर का सही उत्तर क्या है। पहला है ए केवल एक, बी केवल दो और तीन, सी एक और तीन, या डी एक दो और तीन। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तीन के तीनों ही सही हैं। देखिए अनुच्छेद 25 में यह बातें स्पष्ट रूप से लिखी गई हैं कि धार्मिक स्वतंत्रता के लिए ऊपर जो है लोक व्यवस्था, स्वास्थ्य और सदाचार के आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। यहाँ बताइए, यहाँ पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसे किन्हें हमारे संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र का भविष्यफल कहा गया है। ऑप्शन है ए मूल अधिकार, बी राज्य की नीति के निदेशक तत्व, सी उद्देशिका, या डी मूल कर्तव्य। देखिए जब किसे किन्हें आ जाए तो आप एक साइड का पढ़ा करिए, प्रश्न को समझने में आसानी होती है। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, उद्देशिका को जो है हमारे संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र का भविष्यफल कहा था किसने, के एम मुंशी ने, ठीक है। के एम लिख दूं, के एम मुंशी जी ने कहा था कि जो उद्देशिका है संविधान में वह हमारे संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र का भविष्य फल है, ठीक है। ये के एम मुंशी जी जो है ना, यह जो है संविधान सभा की प्रारूप समिति के एकमात्र कांग्रेसी सदस्य थे। यह भी थोड़ा इनके बारे में जानते रहिए।
चलिए आइए आगे बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 20 स्व अभिशंसन के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। यह संरक्षण निम्नलिखित में से किस पर विस्तारित नहीं है? पहला मौखिक साक्ष्य, दूसरा भौतिक वस्तुओं का प्रस्तुतिकरण, तीसरा रक्त के नमूने। आपको नीचे दिए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनना है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल दो और तीन, या फिर डी एक दो और तीन। देखिए मैं ये वाला बार बार इसलिए पढ़ रहा हूँ कहीं आप एग्जाम में जल्दबाजी के चक्कर में पढ़ना ना भूल जाएं। सही और गलत यहाँ दो विकल्प रह सकते हैं। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, दो और तीन। देखिए मौखिक साक्ष्य के स्व अभिशंसन के विरुद्ध संरक्षण प्रदान है, यह मौखिक और प्रलेखी दोनों साक्ष्यों पर प्रदान है, लेकिन भौतिक वस्तुओं के प्रस्तुतिकरण, रक्त के नमूने, आपके साइन या सिग्नेचर जिसे बोलते हैं उस पर, और इसके अलावा अंगूठे के निशान, इसके अलावा शरीर के किसी अंग को आपकी पहचान के लिए दिखाने हेतु प्रतिबंध नहीं लगाया गया। यह आपको करना ही करना होगा। आपको शरीर का भी अपना कोई अंग दिखाना होगा यदि वह निशान के तौर पर बताया जाता है किसी के द्वारा, ठीक है। आपको बस मौखिक साक्ष्य से, खुद के विरुद्ध आप मौखिक गवाही नहीं दे सकते, कुछ लिखित साक्ष्य नहीं दे सकते, बस इस प्रकार का संरक्षण प्राप्त है अनुच्छेद 20 के तहत, ठीक है। बाकी अन्य चीज़ों के बारे में अगर थोड़ा बहुत बात की जाए तो क्या बात की जाएगी बताइए। देखिए एक अन्य चीज़ है इसमें कि आपको कोई भी भूतलक्षी प्रभाव वाली विधि द्वारा दंडित नहीं किया जाएगा। भूतलक्षी प्रभाव यानी कि अगर किसी ने अपराध जो है तीन तारीख को किया है और जो है हमने चार तारीख को उस संबंध में नियम ले आया और आपको जो है इस संदर्भ में दंडित कर दिया कि भैया चार तारीख से ऐसा नियम लागू है और यह नियम जो है पिछले तीन चार एक तारीख से लागू हो माना जाएगा, लेकिन नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। अगर आपने अपराध तीन को किया है किसी व्यक्ति ने तो उसे तीन तारीख को जो नियम लागू होगा उसी के आधार पर सजा और दंड दिया जाएगा, न कि चार तारीख को आने वाले नियम के आधार पर। यही जो है भूतलक्षी का नियम है, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं। और उतनी ही सजा मिलेगी जितनी सजा तीन तारीख को डिसाइड की गई थी, चार तारीख को नहीं। यहाँ बताइए कि राज्य के अधीन सेवाओं में नागरिकों के किसी भी पिछड़े वर्ग के पक्ष में पदों के आरक्षण के प्रावधान हेतु राज्य की शक्ति संवैधानिक रूप से निम्नलिखित में से किसके अधीन संरक्षित है? ऑप्शन ए है स्वतंत्रता का अधिकार, बी सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार, सी शोषण के विरुद्ध अधिकार या डी समता का अधिकार। स्पष्टतया यहाँ पूछ रहा है कि आरक्षण का प्रावधान कहाँ पर किया गया पिछड़े वर्गों के लिए, बताइए। अब अब तो बहुत आसान हो गया। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, समता के अधिकार में इसकी बात की गई। कहाँ पे बात की गई है आपको अपना अब बैरेट खोल करके आर्टिकल देखना है, थोड़ा बहुत आप भी काम करते रहिए साथ में, ठीक है। समता के अधिकार में बात बात की गई आरक्षण के संबंध में, ठीक है, पदों के आरक्षण के संदर्भ में पिछड़े वर्ग के, ठीक। आगे बात करते हैं। आगे यहाँ पूछ रहे हैं कि भारतीय संविधान में अनुच्छेद 33 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि अनुच्छेद 33 के अधीन विधि निर्माण की शक्ति केवल संसद को प्राप्त है, न कि राज्य विधानमंडलों को। कथन दो है कि अनुच्छेद तैंतीस के तहत निर्मित किसी विधि की, अनुच्छेद तैंतीस के तहत निर्मित विधि को किसी भी न्यायालय में किसी मूल अधिकार के उल्लंघन के संबंध में चुनौती नहीं दी जा सकती। और कथन तीन है कि अनुच्छेद तैंतीस के तहत निर्मित विधि में केवल सशस्त्र बलों के युद्धक कर्मचारियों और अधिकारियों को शामिल किया गया है। आपको बताना है कि उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन, या फिर डी एक दो और तीन। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर कहाँ गया, ए केवल एक और दो। ठीक है, देखिए अनुच्छेद तैंतीस सबसे पहले आपको पता होना चाहिए है क्या। ठीक है, तो अनुच्छेद तैंतीस में क्या क्या, अनुच्छेद तैंतीस में कहा गया है कि संसद को जो है सशस्त्र बलों, सशस्त्र बलों, अर्धसैनिक बलों, या यूँ ही कह लीजिए जो भी जो है सशस्त्र बल लोग होते हैं, अर्धसैनिक बल, खुफिया बल, पुलिस बल आदि के लिए जो है उनके मूल अधिकारों पर प्रतिबंध लगाने का अधिकार दिया गया। किसको? संसद को और राज्य की विधानमंडल दोनों को ही दिया गया। राज्य की विधानमंडल नहीं, केवल और केवल संसद को दिया गया। ठीक है, राज्य की विधानमंडल यहाँ बताया ना, राज्य के विधानमंडलों को नहीं है। ठीक है, तो संसद जो है रूल बनाती है पुलिस को लेकर के कि पुलिस ऐसा, आपने देखा है कहीं भी पुलिस वाले स्टेटमेंट देते हैं? नहीं देते ना। वो आर्मी वाले कहीं भी स्टेटमेंट देते हैं? नहीं देते हैं। ऑफिशियल स्टेटमेंट इनकी कुछ और होती है, व्यक्तिगत स्टेटमेंट इनके जो है कुछ और होती है। असल में क्या है ना कि उनके मूल अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जाता है, इसलिए लगाया जाता है ताकि उनका अनुशासन बना रहे उनके बीच में। ठीक है, तो इस आधार पर संसद द्वारा जो है विधि बना करके प्रतिबंध इनके मूल अधिकारों पर लगाया जा सकता है। और वहाँ पर स्पष्ट यह बात कही गई कि किसी भी न्यायालय में जो है इस संदर्भ में चुनौती नहीं दी जा सकती कि भैया जो है उनके मूल अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, बिल्कुल नहीं। आपको इस बल में सेवा करना है, यानी कि सशस्त्र बल, खुफिया बल, अर्धसैनिक बल या इसी के समान अन्य बलों में अगर सेवा करना है तो आपको जो है इस अधिनियम के अंतर्गत ही कार्य करना होगा या इस अनुच्छेद के अंतर्गत ही रहना होगा। ठीक है, आपके कुछ मूल अधिकारों पर हम प्रतिबंध जरूर लगाएंगे, ऐसा केंद्र सरकार संसद के माध्यम से करती है। ठीक है, तो वहीं कथन तीन में क्या है, सशस्त्र बलों को केवल युद्धक कर्मचारी नहीं, युद्धक भर नहीं, गैर युद्धक कर्मचारी भी। गैर युद्धक कौन कौन होते हैं, जैसे खाना बनाने वाला हो गया, चपरासी हो गया, उनका झाड़ू पोछा करने वाला हो गया, ये सब शामिल होते हैं अनुच्छेद तैंतीस के अंतर्गत। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। डिटेलिंग नहीं करना चाह रहा हूं मैं। देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से कर्मचारी केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत शामिल है। ऑप्शन है पहला उच्चतम न्यायालय के अधिकारी और कर्मचारी, कथन दो है कि संसदीय सचिवालय के कर्मचारी, कथन तीन है अखिल भारतीय सेवाओं के अधिकारी और कथन चार है कि रक्षा सेवाओं के सिविलियन कर्मचारी। आपको नीचे कूट का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनना है। ठीक है, केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण यानी कैट, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल। ठीक है, तो बताइए नीचे कूट है। ऑप्शन ए है केवल एक दो तीन, बी है केवल दो और तीन, सी तीन और चार और डी है केवल एक दो और चार।
चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, केवल तीन और चार। देखिए यह दोनों जो है अखिल भारतीय सेवाओं के अधिकारी और रक्षा सेवाओं के सिविलियन कर्मचारी जो है यह कैट के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के अंदर इनके जो है मामलों को सुना जा सकता है, ठीक है। वहीं उच्चतम न्यायालय के अधिकारी और कर्मचारी और संसदीय सचिवालय कर्मचारी यह कैट के अंतर्गत नहीं आते हैं, ठीक है। चलिए।